बेस्ट परफॉर्मेंस मैं कहना चाहूँगा sidharth malhotra का। देशभक्त वॉरियर के लिए क्या क्या प्रॉब्लम पर्सनल भी आ सकते हैं और क्या क्या चीज़ें हो सकती हैं कि फिल्म देखते वक्त आपको बड़ा गर्व होगा और फिल्म देखते वक्त बड़ा मज़ा आएगा। बार बार बॉडी से, दिल से, दिमाग से, मतलब पूरे तन मन से आवाज़ निकलेगी, हिंदुस्तान जिंदाबाद। और sidharth malhotra तो वैसे भी मुझे लगता है कि बहुत ही सुलझे हुए कलाकार है, बहुत ही बढ़िया। आने वाले ज़माने में मुझे लगता है कि वो एक बहुत ही अलग रूप में लोगों को और बहुत संजीदगी के साथ में परफॉर्म करते नजर आएंगे। कलरफुल फिल्म है, मुझे लगता है कि, अ, देखने वाला बंदा जो है वो अपने आप को भी फिल्म का हीरो महसूस करेगा।
First of all sir, welcome to our channel Buzzzooka Reviews. Sir, क्या कहना चाहेंगे पिछले हफ्ते रिलीज हुई film yodha के बारे में?
लव you Buzzzooka, आपकी वजह से रिव्यू पता चलता है आजू बाजू का। एंड, uh, पिछले हफ्ते जो रिलीज़ हुई film yodha, एक बहुत ही एनर्जेटिक फिल्म है, एक बहुत ही जैसे कह सकते कि देशभक्ति ओरिएंटेड फिल्म है। और ऐसी फिल्में हमारे युवाओं को पसंद आती है क्योंकि और ऐसी फिल्म देखने वाला हर आदमी युवा है, चाहे वो भूतपूर्व युवा हो, भविष्य का युवा हो या वर्तमान का युवा हो, जवान यानी फौजी भाई, क्योंकि इस फिल्म में युवा एक, अम, योद्धा एक यूनिट है जो देश के लिए लड़ता है और अलग-अलग तरीके से, जिसमें मुख्य भूमिका में sidharth malhotra है। बेस्ट परफॉर्मेंस मैं कहना चाहूँगा sidharth malhotra का, बहुत ही ज़बरदस्त परफॉर्मर, एकदम जिसे कह सकते हैं कि, अ, लगता है कि यार ये, ये made for each other character के हिसाब से ऐसा ढल चुके हैं sidharth malhotra। और Disha Patani जो है, मैं समझता हूँ कि एक बहुत ही बेहतरीन खूबसूरत एक्ट्रेस तो है ही, लेकिन इस फिल्म में आपको एक अलग अंदाज में नजर आएगी। एक सरप्राइजिंग एलिमेंट भी है इस, अ, Disha Patani का। और, अ, साथ में राशि खन्ना जो, अ, sidharth malhotra की जो वाइफ बनी है, वो किस तरह से उनके जीवन में क्या-क्या प्रॉब्लम होते हैं और पर्सनल लाइफ में क्या-क्या चीज़ें हो सकती है। और उसके बाद फिर वो, अ, मैं सस्पेंस नहीं बताऊंगा कि उनके शादीशुदा ज़िंदगी में क्या-क्या प्रॉब्लम्स आ सकते हैं, लेकिन आपको फिल्म जब आप yodha देखोगे तो समझ में आएगा कि yodha यूनिट के नाते एक, अ, देशभक्त वॉरियर के लिए क्या-क्या प्रॉब्लम पर्सनल भी आ सकते हैं और क्या-क्या चीज़ें हो सकती हैं कि फिल्म देखते वक्त आपको बड़ा गर्व होगा और फिल्म देखते वक्त बड़ा मज़ा आएगा। आपके कहीं ना कहीं बार-बार बॉडी से, दिल से, दिमाग से, मतलब पूरे तन मन से आवाज़ निकलेगी, हिंदुस्तान जिंदाबाद।
सर, क्या कहना चाहेंगे फिल्म के म्यूजिक, बीजीएम, डायरेक्टिंग, स्क्रिप्टिंग को लेकर?
सब एक दूसरे को कॉम्प्लीमेंट करता है और मुझे लगता है कि एक ऐसी फिल्म है कि जिसे कह सकते हैं कि बहुत इत्मीनान से, अच्छे से और पूरे जोश के साथ एट द सेम टाइम पूरी फैमिली के साथ देखी जा सकती है। और sidharth malhotra तो वैसे भी मुझे लगता है कि बहुत ही सुलझे हुए कलाकार है, बहुत ही बढ़िया। आने वाले ज़माने में मुझे लगता है कि वो एक बहुत ही अलग रूप में लोगों को और बहुत संजीदगी के साथ में परफॉर्म करते नजर आएंगे। और Disha Patani जो कि बहुत खूबसूरत है और पूरा ताना बाना ही जो बुना गया है, बैकग्राउंड म्यूज़िक, गाने हैं, कलरफुल फिल्म है। मुझे लगता है कि, अ, देखने वाला बंदा जो है वो अपने आप को भी फिल्म का हीरो महसूस करेगा और, अ, बहुत मज़ा आएगा।
सर, sidharth malhotra का ऐसा लग रहा है कि राशि खन्ना के साथ जोड़ी बेस्ट थी या फिर उनके जगह पे Disha Patani को रहना चाहिए था, क्या लगता है आपको, मतलब आपके हिसाब से कौन सबसे बेस्ट हो सकता था?
नहीं, कैरेक्टराइजेशन के हिसाब से ठीक है। अ, Disha Patani अपनी जगह पे बहुत बढ़िया परफॉर्म कर गई और उनका कैरेक्टर उनके बहुत अच्छा, बहुत ही एक नई पाटनी को नई दिशा दे गया। और राशि खन्ना के लिए कहना चाहूँगा कि भैया अगर तुम इसी तरह से खन्ना साहब काम करते रहे तो राशि बहुत कमाओगी, मुझे पता है तुम्हारी राशि में अब hit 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 number आने लगे हैं।
तो सर, इस फिल्म को आपके तरफ से कितने स्टार्स मिलेंगे 5 आउट ऑफ?
आ, मेरे हिसाब से मैं साढ़े तीन चार तो देना ही चाहूँगा, क्योंकि चारों खाने ये फिल्म सुपर हिट है। Love you yodha.